दोस्तों 14 फरवरी का मैथ का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आ गया है, वायरल क्वेश्चन पेपर। दोस्तों आपको ऑब्जेक्टिव में पूरा लूट लेना है, पूरा समझ लेना है, पूरा रट लेना है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा वीडियो को पूरा लास्ट तक। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। दोस्तों देखिए वायरल objective question paper है चौदह चौदह फरवरी 2023 का। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, एक शंकु की ऊंचाई 12 सीएम, आधार की त्रिज्या 3 सीएम है तो शंकु का आयतन होगा। शंकु का आयतन का सूत्र होता है one by three pi r square h. आप लोग को पता होगा वन बाय थ्री पाई का मान पाई ही रहने देंगे क्योंकि पाई में ही ऑप्शन है। आर की जगह क्या है दोस्तों तीन, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, एच की जगह बारह है, बारह से गुना कर देंगे, तीन से कटाएंगे तीन बार में नौ, बारह तिया छत्तीस गुना पाई, छत्तीस पाई आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, हमें स्क्रीन पे लिखने में उतना बनता नहीं है दोस्तों, तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम आपको कॉपी पर भी बता देंगे। तो छत्तीस पाई कहाँ पे ऑप्शन है दोस्तों, सी में है, सी आपका आंसर हो गया। दूसरा क्वेश्चन है साइन पाई बटे थ्री का मान होगा। दोस्तों साइन पाई का मान होता है 180 डिग्री, 180 में तीन से भाग दे देंगे साठ निकलेगा। साइन साठ डिग्री का मान क्या होता है दोस्तों, डी होता है रूट थ्री बाय टू, याद रखिएगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, पूरा लूट लेना है, यही क्वेश्चन आएगा दोस्तों, सौ परसेंट आपको लड़ेगा, चौदह फरवरी का है। ठीक, चलिए तीसरा क्वेश्चन है कि मूल बिंदु से चार कोमा माइनस पाँच की दूरी है। मूल बिंदु से रहे दोस्तों तो दोनों को स्क्वायर कर देना है, जोड़ देना है और अंडर रूट कर देना है। ठीक, जो भी बिंदु रहे मूल बिंदु से चार का स्क्वायर सोलह और पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा, अंडर रूट और सोलह पच्चीस इकतालीस हो जाएगा अंडर रूट, यानी कि इकतालीस रूट इकतालीस आपका आंसर हो गया दोस्तों, सी आंसर सही है। चलिए चौथा देख लीजिए, करा किसी बाह्यतम बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई होती है, तो दोस्तों इसका लंबाई समान होती है, बी आंसर सही है। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, पाँच नंबर का, पाँच का कह रहा है कि बिंदु ए कोमा बी और minus A comma minus B के बीच की दूरी। दोस्तों बीच की दूरी का सूत्र होता है एक्स वन घटा एक्स टू, एक्स वन घटा एक्स टू इसका whole square plus Y one घटा वाई टू का होल स्क्वायर अंडर रूट। ठीक, जब अंडर रूट होता है दोस्तों हमें क्या करना है, ये एक्स वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई वन हो गया, ये वाई टू हो गया, बैठा देना है दोस्तों। बैठाने के बाद मेरा आंसर जो है दोस्तों आपको बी निकल जाएगा, ठीक ना, बी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों छठा का देख लेते हैं। छठा का कह रहा है बिंदु चार कोमा तीन किस चतुर्थांश में है। दोस्तों चतुर्थांश क्या होता है, देखिए ई प्लस प्लस ये क्या होता है, प्रथम, याद रखिएगा प्रथम होता है उसके बाद माइनस प्लस द्वितीय होता है और माइनस माइनस तृतीय होता है और दोस्तों प्लस माइनस चतुर्थ होता है। तो बताइए यहाँ क्या है, अंक अंक नहीं देखना है दोस्तों, चिन्ह देखना है। तो दोनों में प्लस है, दोनों में प्लस किसमें, प्रथम में होता है, यानी कि ए ऑप्शन सही है। दोस्तों जो बड़ा सवाल होता है हमें स्क्रीन पे हल करने में नहीं बनता है, इसलिए मैं थोड़ा शॉर्टकट में बताता हूँ दोस्तों। अगर फुल सोल्यूशन चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमको बताइएगा, हम कॉपी पे सोल्यूशन लेके आएंगे दोस्तों। ठीक, चलिए आगे देख लीजिए सात नंबर का, सात नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, किसी वृत्त की परिधि चौवालीस सेमी हो तो वृत्त का व्यास होगा। दोस्तों वृत्त की परिधि हमें दिया है, परिधि का सूत्र बैठा देंगे टू पाई आर, उतना बराबर चौवालीस रख देना है दोस्तों। उसके बाद हमें क्या करना है, त्रिज्या निकाल लेना है पाई का मान बैठा के, ठीक। जब त्रिज्या निकल जाएगा दो से गुना कर देंगे तो मेरा व्यास निकल जाएगा, तो इसका आंसर आपको सी चौदह निकल जाएगा दोस्तों, ठीक ना। आप लोग कमेंट में बताइएगा, हम आपको कॉपी पर भी हल करके बता देंगे। चलिए आठ नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए। आठ का कर है, दो वृत्तों की परिधियों का अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में है, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात होगा। दोस्तों वृत्त का जितना परिधि होता है उतना ही त्रिज्या होता है, याद रखिएगा, ठीक। त्रिज्या का अनुपात उतना ही होता है, यानी कि बी ऑप्शन सही है। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, आगे नौ नंबर का क्वेश्चन है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस पाँच के शून्यक होंगे, तो क्या करना है, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बराबर जीरो रखेंगे, एक्स स्क्वायर बराबर उधर प्लस पाँच हो जाएगा, जब एक्स बराबर निकालेंगे इस पर रूट पाँच हो जाएगा, रूट लगने के बाद प्लस माइनस होता है आपको पता होगा, तो यानी कि नौ का आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों दस नंबर का, दस का कह रहा है कि भाज्य ए और भाजक बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर में आर के लिए कौन सत्य है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा दोस्तों, सी आपका आंसर सही है। चलिए ग्यारह का, ग्यारह के कह रहा है कि निम्न में कौन ओ परिमेय है, ओ परिमेय मांग रहा है दोस्तों, तो ओ परिमेय आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि पाँच पाँच कट जाएगा, वन बाय रूट टू रहिए जाएगा, तो जब रूट रहता है तो ओ परिमेय होता है, पता होगा। चलिए आगे देख लीजिए बारह नंबर का, बारह का द्विघात समीकरण के इतना इतना के शून्यक अल्फा बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान होगा। देखिए दोस्तों अल्फा इंटू बीटा का मान सूत्र होता है सी बाय ए, याद रखिएगा सी की जगह यहाँ फोर है तो फोर बटे ए के जगह यहाँ नहीं कुछ तो वन है तो वन तो बटे में लिखे नहीं, लिखेंगे ही नहीं, यानी कि चार आपका आंसर सही है, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट है। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, चलिए आगे देख लीजिए तेरह का, तेरह का कार्य यदि किसी द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर three x square plus four x plus four के शून्यक अल्फा बीटा हो तो alpha plus beta, alpha plus beta इसका सूत्र होता है माइनस बी बाय ए, ठीक, माइनस बी, बी की जगह यहाँ क्या है दोस्तों चार है, तो माइनस चार बटे ए, ए की जगह क्या है तीन है, तो माइनस चार बटे तीन कहाँ पे है ए में, ए ऑप्शन आपका सही है। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों, ध्यान से देखते रहिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि आपको वायरल ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिलेगा इस चैनल पर, ठीक है ना। और telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए, हम आप लोगों को पीडीएफ भेजते रहेंगे। चलिए चौदह का है दोस्तों, समीकरण युग्म two x plus three y plus five एवं four x plus six y plus ten है, तो क्या है दोस्तों इसमें आपको संगत हो जाएगा ए, इसको क्या करना है A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two पे चेक कर लेना है दोस्तों, ठीक ना। चलिए आगे देख लीजिए पंद्रह नंबर का, पंद्रह का कह रहा है दोस्तों कि त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ समरूप है। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल सोलह वर्ग सेमी एवं त्रिभुज डी ई एफ का पच्चीस वर्ग सेमी, तो यदि बी सी बराबर इतना हो तो ई एफ निकालना है। तो क्या करना है दोस्तों, सोलह बटे पच्चीस जो दिया है, ठीक, दोनों त्रिभुज समरूप है ना, तो बराबर में क्या करना है, त्रिभुज ए बी सी का भुजा का स्क्वायर, तो क्या है बी सी है, इसका भुजा का स्क्वायर बटे डी ई एफ का भुजा क्या है दोस्तों, ई एफ है, ई एफ का स्क्वायर। अब क्या करना है दोस्तों, इसको हल कर देना है, ठीक ना। हल करने के बाद दोस्तों आपका ई एफ का आंसर आ जाएगा, डी आ जाएगा दो पॉइंट आठ सात पाँच, ठीक ना। हल कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक। चलिए सोलह का है कि वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से होकर जाने वाली त्रिज्या पर होती है, तो लंब होती है, ए आंसर सही है, ठीक। सत्रह का देख लीजिए, सत्रह का एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है, तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, अपरिमित रूप से अनेक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों अठारह का, अठारह का कह रहा है कि किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा एक। चलिए उन्नीस का देख लीजिए, उन्नीस का कह रहा है दोस्तों कि एक वृत्त की समांतर कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है, तो इसका आंसर आपको बी हो जाएगा दो, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों बीस नंबर का, बीस का कह रहा है कि बिंदुओं जीरो कोमा जीरो और छत्तीस कोमा पंद्रह के बीच की दूरी है, तो बीच की दूरी कह रहा है निकालने, तो जीरो कोमा जीरो है, तो यानी कि मूल बिंदु से ही है। क्या करना है, छत्तीस का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर अंडर रूट। दोस्तों इसको हल कर लेना, हल करने के बाद जो आंसर आएगा आपका डी आ जाएगा, उनचालीस आ जाएगा, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों इक्कीस नंबर का। और दोस्तों अगर फुल सोल्यूशन चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम कॉपी पर भी हल कर देंगे दोस्तों, ठीक। चलिए इक्कीस का है M X two plus N X one बटे एम प्लस एन तथा M Y two plus N Y one बटे एम प्लस एन कहलाता है, तो विभाजन सूत्र कहलाता है, याद रखिएगा दोस्तों, विभाजन सूत्र होता है। चलिए बाईस का, कह रहा है संरेख त्रिभुज के क्षेत्रफल होते हैं, संरेख त्रिभुज के क्षेत्रफल दोस्तों जीरो होता है, याद रखिएगा, बी ऑप्शन सही है। चलिए आगे देख लीजिए तेईस का, तेईस का कह रहा है दोस्तों कि द्विघात समीकरण A x square minus B x plus C बराबर जीरो से एक्स का मान होंगे, तो एक्स का मान क्या होता है दोस्तों, इसका आंसर सी हो जाएगा, B plus minus root under B square minus four A C बटे टू ए, ठीक ना। यहाँ दोस्तों माइनस होता है, लेकिन यहाँ देखिए माइनस पहले से है तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक ना, इस पर ध्यान देना है। चौबीस का है एपी का प्रथम पद ए और पदांतर डी हो तो एनवा पद होगा। दोस्तों एन टी एन बराबर सूत्र पूछ रहा है तो इसका आंसर ए हो जाएगा, क्योंकि A plus N minus one into D सूत्र होता है, ठीक। पच्चीस का है यदि किसी एपी का प्रथम पद ए पदांतर डी हो तो एन पदों का योग, एन पदों का योग यानी सी आंसर सही हो जाएगा, N by two into two A plus N minus one into D, S N बराबर जो सूत्र होता है, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों छब्बीस नंबर का, छब्बीस का कह रहा है कि समांतर श्रेणी दस कोमा सात कोमा चार डॉट डॉट का तीसवां पद। दोस्तों देखिए ए बराबर हमें क्या दिया है, प्रथम पद दस, उसके बाद पदांतर यानी कि डी कितना दिया है, दूसरा पद में पहला पद घटा देंगे, सात में दस घटाएंगे तो माइनस तीन इंटू एन बराबर कितना रखना है तीस, क्योंकि तीसवां पद निकालना है ना। तो सूत्र क्या होता है, टी एन बराबर A plus N minus one into D, तो ए के जगह दस है प्लस एन के जगह तीस minus one into D, D की जगह माइनस तीन। अब देखिए दस प्लस प्लस क्या माइनस हो जाएगा, क्योंकि देखिए तीस में से एक घटेगा उनतीस गुना माइनस तीन तो माइनस सतासी आ जाएगा, तो दस में सतासी घटेगा तो माइनस सतहत्तर आपका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए माइनस सतहत्तर कहाँ पे है, बी में, बी आपका आंसर सही है। चलिए दोस्तों सत्ताईस का समांतर श्रेणी माइनस तीन कोमा माइनस एक बटे दो कोमा दो का ग्यारहवां पद वही है दोस्तों, ए बराबर क्या हो जाएगा माइनस तीन हो जाएगा, उसके बाद डी बराबर क्या हो जाएगा, दूसरा पद में से पहला पद घटा देंगे, माइनस एक बटे दो में माइनस तीन घटा देंगे तो माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा, तो डी आपका निकल जाएगा तीन दूनी छः यानी कि पाँच बटे दो निकल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और एन बराबर कितना रखना है, ग्यारह रख देना है। चलिए रख, रख देते हैं दोस्तों, तो ए के जगह माइनस तीन है और प्लस डी एन के जगह हमें ग्यारह रखना है, माइनस वन इंटू डी की जगह पाँच बटे दो निकला था, तो क्या हो जाएगा माइनस तीन प्लस ये हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह से एक घटेगा दस, दस बटे दस गुना दस गुना पाँच बटे दो, दो से कट जाएगा पाँच बेर में, यानी कि पच्चीस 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 में से तीन घटेगा बाईस आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक। बाईस आंसर देखिए कहाँ पे, ए में है, सत्ताईस का आपका आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, फुल सोल्यूशन लेके आएंगे हम। अट्ठाईस का है कि सभी वर्ग आपस में होते हैं, सभी वर्ग आपस में होते हैं तो डी होगा, समरूप होते हैं, ठीक। उनतीस का है दोस्तों कि त्रिभुज एबीसी तथा डीईएफ की संगत भुजाएं समानुपाती है तथा संगत कोण बराबर है तो त्रिभुज एबीसी तथा डीईएफ में संबंध है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा सर्वांग सम, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए तीस नंबर का, तीस का कह रहा है किसी त्रिभुज की भुजा के शीर्ष के नियामक X one Y one comma X two Y two तथा व एक्स थ्री वाई थ्री हो तो त्रिभुज का केंद्रक नियामक है। तो इसका आंसर आपको दोस्तों सी हो जाएगा, X one plus X two plus X three बटे three comma Y one plus Y two plus Y three बटे थ्री, याद रखिएगा। चलिए आगे देख लीजिए इकतीस नंबर का दोस्तों, इकतीस का कह रहा है कि वृत्त के चाप की लंबाई बराबर है, तो इसका आंसर दोस्तों आपको क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। सूत्रे होता है थीटा बटे तीन सौ साठ टू पाई आर, ठीक, याद रखिएगा। बत्तीस का है कि अर्धवृत्त की परिमिति होती है, तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, pi plus two into R, ठीक, याद रखिएगा दोस्तों। तैंतीस का देख लीजिए, तैंतीस का है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल क्या होता है तो one by two pi R square होता है सूत्र। चलिए चौंतीस का देख लीजिए, चौंतीस का वलय का क्षेत्रफल, दोस्तों वलय का क्षेत्रफल होता है पाई इंटू बड़ी आर स्क्वायर घटा छोटी आर स्क्वायर, याद रखिएगा। लेकिन यहाँ ऑप्शन डी सही होगा क्योंकि इसे तोड़ दिया एम स्क्वायर घटा बी स्क्वायर के सूत्र पे। यहाँ देखिए पाई इंटू बड़ी आर प्लस छोटी आर इंटू बड़ी आर माइनस छोटी आर, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए पैंतीस का है दोस्तों, दो वृत्त की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सी एम और छः सी एम है, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्त के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। दोस्तों क्या करना है, इसका वृत्त का क्षेत्रफल और इसका वृत्त का क्षेत्रफल निकाल के बराबर में दोनों को जोड़ के रख देना है, उससे क्या हो जाएगा आपका तीसरे वृत्त का क्षेत्रफल, तीसरे वृत्त का त्रिज्या निकल जाएगा दोस्तों, ठीक ना, जो कि दस निकल जाएगा, दस, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों छत्तीस नंबर का, छत्तीस का कह रहा है दोस्तों कि उस वृत्त का व्यास ज्ञात करें जिसकी परिधि चौवालीस सी एम है। क्या करना है दोस्तों, हम क्या बताए थे, वृत्त के व्यास से हमें, वृत्त की परिधि से हमें पहले त्रिज्या निकाल लेना है। क्या होता है, टू पाई आर बराबर चौवालीस रख दीजिएगा दोस्तों, इससे हमें आर निकल जाएगा, आर निकालने के बाद दो से गुना करेंगे तो व्यास निकल जाएगा, जो कि दोस्तों आपको चौदह सी एम निकल जाएगा, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए सत्ताईस सैंतीस नंबर का, सैंतीस का एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि बाईस सी एम है। देखिए इसमें भी पहले परिधि दिया, परिधि से पहले हमें क्या करना है, त्रिज्या निकाल लेना। त्रिज्या जब निकल जाएगा चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकल जाएगा। इसका सूत्र हम लिख देते हैं one by four pi R square होता है, ठीक ना, चतुर्थांश का। तो इस पर बैठा लीजिएगा दोस्तों, हल करने के बाद आपका सतहत्तर बटे आठ आंसर आ जाएगा, ठीक। चलिए अड़तीस का देख लीजिए दोस्तों, अड़तीस का, अड़तीस का है कोस साठ डिग्री प्लस वन कोस साठ डिग्री माइनस वन का मान होगा। दोस्तों इसमें क्या करना है, आपको बैठा लेना है, ठीक। अब देखिए दोस्तों कोस साठ डिग्री का मान, कोस साठ का मान वन बाय टू होता है, माइनस प्लस वन हो गया बटे one by two minus one, ठीक। अब देखिए दोस्तों दो एका दो एक, तीन बटे दो आया, नीचे में हो जाएगा दो एका दो एक में से दो घटेगा माइनस एक बटे दो। देखिए माइनस नीचे दो और दो कट गया, ऊपर में क्या बचा तीन और यहाँ बचा माइनस वन, यानी कि माइनस तीन आपका हो गया, ठीक। बी आंसर सही है, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, उनचालीस का है, यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री हो तो cos square theta minus sine square theta का मान। अब देखिए दोस्तों पैंतालीस थीटा की जगह बैठा देंगे तो कोस पैंतालीस का मान होता है वन बाय रूट टू, इसका स्क्वायर है स्क्वायर दे देंगे, माइनस साइन पैंतालीस का मान होता है वन बाय रूट टू, इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर दे देंगे। अब देखिए माइनस प्लस रूट कटिए, सब कटिए गया तो क्या बचा, जीरो नहीं बचा, सी आंसर सही है ना। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों चालीस नंबर का, चालीस का कह रहा है साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस साइन स्क्वायर सत्ताईस डिग्री बटे कोस स्क्वायर सत्रह डिग्री प्लस कोस स्क्वायर तिहत्तर डिग्री। दोस्तों ये दोनों मिला के अगर नब्बे पुर जाए तो उसका मान वन होता है, ये दोनों मिला के भी नब्बे पुर गया वन, वन बटे वन क्या हो गया वन, यानी कि बी आंसर सही है। चलिए इकतालीस का है कि sec theta plus tan theta into one minus sine theta बराबर, तो दोस्तों इसको हल करने के बाद आपका आंसर कोस थीटा आ जाएगा, ठीक ना। चलिए आगे देख लीजिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, सबका सोल्यूशन हम कॉपी पे बताएंगे दोस्तों। बयालीस का है one plus tan square A बटे one plus cot square A बराबर है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए के बराबर होता है, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, तैंतालीस का है सेक स्क्वायर थीटा बराबर, तो इसका सूत्र होता है one plus tan square theta, याद रखिएगा, ठीक ना। चलिए बहुत सूत्र पूछता है दोस्तों। उसके बाद चौवालीस का one plus cot square theta बराबर, तो इसका आंसर आपको बी हो जाएगा कोसेक स्क्वायर थीटा, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, पैंतालीस का कह रहा है पी टेन छब्बीस डिग्री बटे कोट चौंसठ डिग्री। देखिए ये दोनों मिला के नब्बे पूरा तो वन हो जाएगा, बगल में पी है सो पी से गुना कर देंगे तो यानी कि पी आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन सही है। चलिए छियालीस का देख लीजिए, छियालीस का कह रहा है कि निम्न में से कौन किसी परिकता का मान नहीं हो सकता। परिकता जब भी होता है जीरो से एक के बीच ही होता है, ना ही तो माइनस में होता है ना ही एक से ज़्यादा, तो माइनस में एक है तो ये नहीं होगा, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, सैंतालीस का, सैंतालीस का कह रहा है कि दो मित्र एक सिक्के को उछालते हैं, यदि उनमें से एक जीतने की परिकता का मान जीरो पॉइंट इकहत्तर है तो दूसरे की, दूसरे मित्र के जीतने की परिकता क्या होगा। देखिए दोस्तों, जब भी परिकता होता है कुल अंक, कुल अंक जब भी होता है वन होता है, उसमें से एक का परिकता हमको दे दिया तो माइनस कर देंगे जीरो पॉइंट इकहत्तर, अब जो घटा के निकलेगा वो आपका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट उनतीस, ठीक। जब भी पूछे इस टाइप का सवाल तो एक में घटा देना है, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, अड़तालीस का, अड़तालीस का कह रहा है किसी परीक्षण में अधिकतम एवं न्यूनतम परमाणुओं का अंतर कहलाता है तो परिसर कहलाता है, याद रखिएगा परिसर, ठीक। उसके बाद देख लीजिए दोस्तों उनचास नंबर का है, ये सवाल तो हर साल पूछता है, ठीक, ये सवाल हर साल पूछता है दोस्तों कि माध्य कॉमा माध्यक और बहुलक में सही संबंध, इसका आंसर सी होगा, माध्य घटा बहुलक बराबर तीन इंटू माध्य घटा माध्यिका, याद रखिएगा। पचास का है दोस्तों कि पाँच कोमा ज़ीरो कोमा तीन, दो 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 सात, दो नौ दो चार, दो का बहुलक है तो बहुलक वही होता है जो ज़्यादा बार लिखा रहता है, ज़्यादा बार दो है तो दो आंसर आपका सही है। चलिए दोस्तों इक्यावन नंबर का हम आपको बता देते हैं। इक्यावन का कह रहा है कि यदि एक उदर खंभे की ऊंचाई तथा भूमि, उसकी भूमि की छाया की लंबाई समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा? दोनों का अगर लंबाई समान हो दोस्तों तो 45 डिग्री हो जाएगा। ठीक दोस्तों, आज की वीडियो में बस मैं इतना ही बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अगले वीडियो में बावन से लेकर आऊँगा, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों Bihar board का टोटल model paper मेरे साथ आ गया है दोस्तों, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, अब सबको छाप देना है, ठीक।